जब मैं स्कूल में था तो मेरे साथ एक लड़का पढ़ता था, जो बाद में मेरा बहुत अच्छा दोस्त बन गया। उसका नाम सुमित था। सुमित मेरे साथ नाइन्थ क्लास से आया था। वो बहुत ही अच्छा बच्चा था। वो सबकी मदद करता था। सब दोस्तों से उसकी खूब जमती थी। सब टीचर उसे बहुत पसंद करते थे, क्योंकि वो न केवल पढ़ाई में अच्छा था, बल्कि पढ़ाई के साथ साथ वो गेम्स में भी अच्छा था। सारी क्वालिटीज़ थी उसमें। वो पढ़ाई में अच्छा था, गेम्स में अच्छा था, सभी लोग उसे पसंद करते थे, दोस्तों से खूब जमती थी उसकी। पर उसकी एक ही परेशानी का कारण था, उसे एक लड़की पसंद थी और वो उससे कभी बात नहीं कर पाता था। तो जब भी वो उसे देखता था तो वो शर्मा जाता था या डर जाता था, या जब भी वो लड़की उससे बात करने आती थी या कुछ पूछने आती थी तो वो डर के मारे भाग जाता था। सुमित बहुत परेशान था। वो जानना चाहता था कि इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है, वो कैसे बात करेगा उससे। उसने बहुत कोशिश की पर उसे कोई जवाब नहीं मिला। फिर वो इन सब सवालों को लेके अपने एक दोस्त के पास गया जो इन मामलों में बहुत एक्सपर्ट था। वो अपने दोस्त के पास गया और उसने सारी कथा सुना दी और दोस्त ने उसे एडवाइस दी और उसके साथ साथ एक बुक भी पकड़ाई जिसका नाम था how to talk to anyone, 92 little tricks for big success in relationship. Sumit ने इस बुक से पाँच टिप्स सीखी, पाँच लेसन सीखे, जिसकी मदद से न केवल वो उस लड़की से बात कर पाया बल्कि उनकी बहुत अच्छी दोस्ती हो गई और बाद में उनकी अच्छी खासी दोस्ती जो है वो एक relationship में बदल गई। ये सब नहीं होता अगर सुमित उस बुक को नहीं पढ़ता या फिर वो उस दोस्त के पास नहीं जाता हेल्प कर मांगने। तो आइए देखते हैं वो पाँच लेसन जो उसने सीखे। Lesson number one, use smile as a weapon. जब भी हम किसी को देखते हैं तो सबसे पहले नज़र हमारी उसकी स्माइल पे जाता है और उसकी स्माइल से ही हमें पता लग जाता है कि वो बंदा कैसा है, वो बात करने लायक है या नहीं है। जितने भी ग्रेट लीडर्स हुए हैं उन्होंने अपनी स्माइल को काफ़ी ख़ास बनाया है। लोग बहुत आसानी से बता सकते हैं कि कौन सी स्माइल जेन्युइन है और कौन सी स्माइल नकली है, यानी कौन सी स्माइल बनावटी है। तो इसलिए एक बात हमेशा ध्यान रखिए कि हमेशा स्माइल दिल से आनी चाहिए और अंदर से आनी चाहिए और वो स्माइल जेन्युइन होनी चाहिए, बनावटी नहीं होनी चाहिए। Lesson नंबर दो, यूज़ गुड eye contact. आपको कैसा लगेगा जब आप किसी से बात कर रहे हो और वो इधर उधर देख रहा हो, तो आपको अंदर से ऐसी फीलिंग आएगी जैसे कि आप इम्पोर्टेंट नहीं हैं। उसी तरह से जब भी आप किसी से बात करें तो अच्छा आई कांटेक्ट बना के रखें, जिससे सामने वाले पर्सन को लगे कि वो इम्पोर्टेंट है। Lesson number third, you are on a trial. इसका मतलब ये है कि जब भी हम किसी से बात करते हैं तो अगले दस सेकंड में ही हमें पता लग जाता है कि वो बंदा कैसा है, क्या हम उससे आगे बात करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो आपके पास सिर्फ दस सेकंड होते हैं अपने आप को प्रूव करने के लिए। तो इसकी ट्रिक ये है कि आप जब भी किसी से मिलें तो एकदम उसे बच्चे की तरह ट्रीट करें, यानी जैसे आप बच्चे से बात करते हैं बिल्कुल खुल के बात करते हैं, एक स्माइल होती है चेहरे पे और आँखों में चमक होती है। तो उसी तरह से जब भी आप किसी नए बंदे से मिलें तो उसे बिल्कुल बच्चे जैसा ट्रीटमेंट दीजिए। एक एग्जांपल देखते हैं। मान लीजिए आप किसी पार्टी में गए हैं और आपको वहाँ पे किसी स्ट्रेंजर से इंट्रोड्यूस कराया गया है, तो आप कैसे बात करेंगे? इस बुक में एक टेक्निक दी गई है कि आप अपने सोच के चलिए कि वो एक आपका पुराना दोस्त है और फिर बात कीजिए, फिर देखिए कॉन्वर्सेशन कैसे जाती है। Lesson number four, what to say after hi. अक्सर लोग बातचीत स्टार्ट तो कर देते हैं हाय बोल के, लेकिन फिर उन्हें ये समझ में नहीं आता कि अब हाय के आगे क्या बोला जाए, आगे क्या बात की जाए जिससे हमारी बातचीत बनी रहे और सामने वाला बोर भी ना हो। इसके लिए अगर बातचीत आपको सही करनी है तो सबसे पहले आपको स्मॉल टॉक को मास्टर करना पड़ेगा। एग्जाम्पल के लिए देखते हैं, मान लीजिए आप किसी पार्टी में गए हैं, वहाँ आपके दोस्त ने आपको किसी स्ट्रेंजर से इंट्रोड्यूस कराया है, तो आपका सबसे पहले काम क्या होगा? आपका सबसे पहले काम ये होगा कि आप उससे घुल मिल जाएं, यानी कि उसे अपने कंफर्ट में ले लें, जिससे कि आपकी बातें सही चलें, नहीं तो आप भी बोर हो जाएंगे और वो भी बोर हो जाएंगे। तो इसकी एक टेक्निक बताई गई है, वो है मैच देयर मूड, यानी कि जैसा मूड है सामने वाले का वैसे आपको बात करनी है। अगर वो खुश है तो आपको जोक सुना देना है या फिर कोई अच्छी सी खुशी वाली बात करनी है। अगर वो दुखी है तो आपको उसी टोन में बात करनी है। तो जैसा उसका मूड होगा वैसी आपको बात स्टार्ट करनी है और फिर धीरे धीरे आप दोनों ही आपकी बातचीत पटरी पर आ जाएगी। एक कॉन्वर्सेशन में मूड मैच करना कितना इंपॉर्टेंट होता है, इसको हम इस बात से समझ सकते हैं कि मान लीजिए आप मीटिंग के लिए लेट हो रहे हैं, तो आपका बेस्ट फ्रेंड आता है और वो आपको अपनी कथा सुनाने लग जाता है, पर जब आपका अभी बात करने का मूड नहीं है क्योंकि आप लेट हो रहे हैं, तो आप उसकी बात नहीं सुनना चाहेंगे। तो ट्रिक ये है कि जब भी आप मूड मैच करने की सोचें तो वर्ड्स ना सोच के म्यूज़िक सोचें, जिससे आपका तालमेल बना रहे। इसी से दोस्ती गहरी होती है। Lesson number five, how to make stranger a friend. एक बार मेरे दोस्त ने पार्टी रखी और उसने मुझे भी बुलाया था। वहाँ पे सभी लोग मेरे लिए अनजान थे। मुझे मेरे दोस्त ने बुलाया था और बाकी सब स्ट्रेंजर्स थे मेरे लिए। तो मैं वहाँ गया और मैंने वहाँ देखा, मुझे पता लगा कि वहाँ तो सारे कंपनीज़ के एम्प्लॉयज़ हैं, यानी कि दोस्त के सारे कंपनी के एम्प्लॉय थे। और वो कंपनी थी कंप्यूटर डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम की, जो कि वहाँ पे सब कंपनी के एम्प्लॉय थे और सब एक दूसरे को जानते थे। सब एक ही कंपनी के थे, तो वहाँ पे सब कंपनी की बातें कर रहे थे। तो वहाँ पर कुछ बातें कुछ इस तरह चल रही थी। एक पूछ रहा था कि प्रोजेक्ट सीएमटी की डेडलाइन क्या है, दूसरा कह रहा था कि प्रोजेक्ट सीएमटी में तो सिर्फ डोमेन का काम बचा है, और ये सब बातें मेरे ऊपर से जा रही थी। तो मैंने सोचा कि कैसे मैं इन सब स्ट्रेंजर्स को एक फ्रेंड बनाऊं।
तो मैंने डिसाइड किया कि मैं अपने दोस्त से पूछूँगा कि जो कंप्यूटर गाइज़ होते हैं, वो अक्सर आपस में क्या बातें करते हैं, स्टार्टिंग के क्वेश्चंस क्या क्या होते हैं। ये डिसाइड करने के बाद मैंने अपने दोस्त को मैसेज कर दिया कि कंप्यूटर कंपनी में काम करने वाले जनरली क्या क्वेश्चन पूछते हैं और मैंने वो मैसेज भेज दिए फेसबुक में। और लकीली वो ऑनलाइन बैठा था और उसने मुझे सारे क्वेश्चन के आंसर दे दिए और इस तरह मैं जितने भी स्ट्रेंजर्स थे उनको फ्रेंड बनाने में कामयाब हो सका। तो टिप यह है कि जब भी आप किसी ऐसी सिचुएशन में फंस जाएँ जहाँ सारे स्ट्रेंजर हो तो आपको कुछ इनसाइडर क्वेश्चन चाहिए जो कि कॉमन होते हों। बाकी फिर उसके बाद आप टॉपिक चेंज कर दीजिए, जिससे उन्हें लगे कि आप उन्हीं में से एक हैं। तो दोस्तों, हम इस video की summary तक पहुँच गए हैं। तो आइए देखते हैं पांच ऐसे लेसन्स जो सुमित ने देखे और उसे अप्लाई किए। तो पहला लेसन था use smile as a weapon. तो जिसमें हमने सीखा था कि स्माइल जो है हमेशा जेन्युइन होनी चाहिए, क्योंकि लोग बहुत आसानी से पहचान लेते हैं कि नकली स्माइल कौन सी है और असली स्माइल कौन सी है। सेकंड था eye contact. इसमें हमने देखा था कि हमेशा eye contact बना के बात करनी चाहिए, जिससे सामने वाले को लगे कि वो एक इंपॉर्टेंट है। जब हम eye contact मिला के बात करते हैं तो कॉन्वर्सेशन कुछ अलग ही होती है। तो इसी से रिश्ते गहरे होते हैं और इसी से कॉन्वर्सेशन अच्छी जाती है। थर्ड लेसन था you are on a trial, जिसमें हमने देखा था कि आपके पास सिर्फ दस सेकंड हैं किसी को भी ये बताने के लिए कि आपसे बात की जाए या नहीं की जाए। तो आपको उन दस सेकंड में ही कमाल करना होता है और उन दस सेकंड में ही आपको कन्वर्सेशन अच्छी तरह ले जानी होती है। तो इसमें ट्रिक ये थी कि आप जब भी किसी नए बंदे से मिलें तो उसे ऐसे ही ट्रीट करें जैसे आप किसी छोटे बच्चे को ट्रीट करते हैं। चौथा lesson, what to say after hi. तो इसमें हमने देखा था कि हाई के बाद आगे कन्वर्सेशन कैसे लिए जाए, जिसमें हमने देखा था कि आपको स्मॉल टॉक को मास्टर करने की ज़रूरत है, जिसमें ट्रिक ये थी कि आपको सामने वाले का मूड मैच करने की ज़रूरत है। Fifth, how to make stranger a friend, जिसमें हमने देखा था कि हमें उनकी कॉमन पॉइंट्स उठाने हैं जो कि आप में भी कॉमन हो और उनमें भी कॉमन हो। तो दोस्तों, इस video में हमने देखा book how to talk to anyone, 92 little tricks for big success in relationship. दोस्तों, ये book दोनों ही पर्सनल relationship और business relationship दोनों के लिए बहुत helpful है, तो आपको इस book को रीड ज़रूर करना चाहिए। और अगर आपको इस टाइप की video पसंद आती हैं तो video को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए और subscribe कर दीजिए।